आज के छोटे से वीडियो में बात करने वाला एक बहुत ही इंटरेस्टिंग टॉपिक के बारे में। आपको बताएंगे कि क्यों ये जो three-phase system में जो neutral wire हम यूज़ में ले रहे होते हैं ये पतला क्यों होता है हमारे phase wire के कंपैरिजन में। साथ ही साथ हम ये भी बात करेंगे कि क्या बिना neutral wire के हमारे लोड को चलाया जा सकता है। सिंगल phase system में तो आपने देखा था, हमने आपको बताया था कि बिना neutral wire के आप किसी भी इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेस को चला नहीं सकते हैं, क्योंकि जो neutral wire है वो बहुत सारी काम कर रही होती है, हमें एक रिटर्न पाथ प्रोवाइड करता है, वही हमारे सर्किट को कंप्लीट करता है, साथ ही साथ जो है हमारे ये पोटेंशियल डिफरेंस क्रिएट करता है दो टर्मिनल के बीच में, और ये सब जो है एक मस्ट कंडीशन होता है ताकि करंट फ्लो हो, और करंट फ्लो हो रहा है यानी कि आपका वो जो पर्टिकुलर लोड है वो काम कर रहा है। तो ये सारी बातें तो सिंगल फेज़ के लिए थी, जिसके बारे में मैंने आपको बहुत ही डिटेल में जो है इस वीडियो बताई थी। अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को जाकर के आप देख सकते हैं, मैं आपको एंड स्क्रीन में प्रोवाइड कर दूंगा। पर three-phase system की क्या कहानी है, क्या सेम बातें हैं वहाँ भी अप्लाई होती है, क्या वहाँ भी आपको neutral की ज़रूरत पड़ती है या बिना neutral के लोड को आप चला सकते हैं? तो अगर आपको ये सारी बातें जानना है तो इस वीडियो को देखते रहें। हम बहुत ही बेहतरीन तरीके से सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं और आपके three-phase system की जो अंडरस्टैंडिंग है वो भी बढ़ने वाली है। तो अगर मैं आपको स्ट्रेट फॉरवर्ड बताऊं कि क्या इस neutral wire की वाकई हमें ज़रूरत है या बिना इस neutral wire के भी लोड को चलाई जा सकती है, तो इसका आंसर हाँ भी है और ना भी है। ये डिपेंड करता है कुछ कंडीशंस पर, उस कंडीशन के बारे में तो हम जानेंगे। पहले हम बात कर लेते हैं कि इस neutral wire को पतला क्यों रखा जाता है, इसकी जो डायमीटर है बाकी तीनों फेज़ के कंपैरिजन में वो पतली क्यों होती है, कम क्यों होती है। तो इस सवाल का जवाब जानने के लिए आपको आपके घर के पास वाला जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है उसके पास जाना पड़ेगा। तो ये जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है, जब इसके वाइंडिंग के कनेक्शन को आप देखेंगे तो जो प्राइमरी वाइंडिंग होती है वो डेल्टा कनेक्टेड होता है और जो सेकेंडरी वाइंडिंग होती है वो स्टार कनेक्टेड होता है। डेल्टा स्टार में कंफ्यूजन है तो बस इतना समझिए कि थ्री फेज़ में जब हम वाइंडिंग कर रहे होते हैं या कनेक्शन कर रहे होते हैं तो दो प्रकार का कनेक्शन होता है, एक को डेल्टा कहते हैं और दूसरे को स्टार कहते हैं, और वो कुछ इस प्रकार से हम करते हैं। अब जब भी हम स्टार कनेक्शन करते हैं तो वहाँ पे हमें एक neutral wire मिलता है, इस बीच से हम जो है एक wire को निकाल लेते हैं जिसे हम neutral wire कह रहे होते हैं। और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर के वोल्टेज रेटिंग के बारे में तो आपको पता होगा, मैंने पहले भी बताया है कि भाई इसके इनकमिंग में जो है अक्सर 11 किलो वोल्ट जो है लाइन वोल्टेज आता है और आउटगोइंग में जो है आपको 415 के आसपास जो है लाइन वोल्टेज मिलता है। अब बहुत सारे लोगों को लाइन वोल्टेज या फेज़ वोल्टेज में कन्फ्यूजन होता है। पिछले वीडियो में भी जो है जब मैंने बताई थी इसके बारे में तो कमेंट में आप पूछ रहे थे, तो हालांकि मैंने उनको आंसर किया था, बट फिर भी आपको बता दें, हो सकता है कुछ लोगों को अभी भी डाउट हो। तो लाइन वोल्टेज कुछ नहीं है यार, मतलब जब हम किसी भी दो फेज़ के बीच में यानी कि दो लाइन के बीच में अगर वोल्ट मीटर लगा दे तो वो जो रीडिंग दे रहा है, वोल्टेज रीडिंग दे रहा है, तो उस वोल्टेज रीडिंग को हम लाइन वोल्टेज कहेंगे। बट अगर हम एक लाइन में एक फेज़ में वोल्ट मीटर का एक टर्मिनल फेज़ में कनेक्ट कर दें और दूसरा जो टर्मिनल है उसको neutral के साथ कनेक्ट कर दें या उसको ग्राउंड के साथ कनेक्ट कर दें, तो उस वोल्ट मीटर ने जो हमें वोल्टेज रीडिंग दी है उस वोल्टेज को हम फेज़ वोल्टेज कहेंगे। तो जो हमारा 11 को 415 में भी जो कन्वर्ट कर रहा है, यानी कि दो फेज़ के बीच में जब हमने वोल्ट मीटर कनेक्ट करके देखा तो वो 415 के आसपास दिखा रहा था। बट हम जो neutral wire निकाले हैं उस neutral wire में एक टर्मिनल हमने कनेक्ट किया, दूसरा जो हमने फेज़ में कनेक्ट किया, तो हमें दिख रहा था कि 220 वोल्ट हमको मिल रहा है। और यही 220 वोल्ट यानी कि एक फेज़ और एक neutral आपके घर में दे दी जाती है और आप कहते हैं कि आपके घर में जो है सिंगल फेज़ सप्लाई आ रहा है। हालांकि ट्रांसफार्मर आउटपुट में जो है थ्री फेज़ दे रहा होता है, मतलब तीन wire निकाल रहा होता है एक neutral के साथ, तो उसमें से एक wire आपके घर भेज दी जाती है, एक neutral wire भेज दी जाती है, और बाद बाकी दो जो फेज़ है वो किसी और घर में भेजा जाता है या किसी और बिल्डिंग में या किसी और लोकेलिटी में भेजा जाता है। तो ऐसे जो है आप मोटे-मोटे तौर पे आप ऐसा कह सकते हैं कि ये जो डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर है वो दो काम कर रहा है, एक तो वोल्टेज के लेवल को डिक्रीज़ कर रहा है, दूसरा जो है आपका थ्री फेज़ से जो है सिंगल फेज में कन्वर्ट कर रहा है, ऐसा आप कह सकते हैं। हालांकि एक्चुअली क्या हो रहा है वो आपको चीज़ें यहाँ पे समझ में आ रही है। पर मान लीजिए कि आपके घर में जो लोड की रिक्वायरमेंट है वो बहुत ज़्यादा है, आप बहुत बड़ी-बड़ी मोटर चलाने वाले हैं, बहुत बड़ा-बड़ा मशीन चलाने वाले हैं, तो इस केस में आपका सिंगल फेज़ सप्लाई से काम नहीं चलने वाला है, तो आपको थ्री फेज़ चाहिए। तो हमने दिया भाई, हमने चारों wire आपके घर में भेज दिया, तीन phase wire भेजा, एक neutral wire भेजा, और आपने जो है इस तीनों फेज़ में जो है लोड कनेक्ट कर रखा है। तो ये पूरा जो है मान लीजिए कि आपका लोड है। तो यहाँ पे अगर आप देखेंगे कि यहाँ पे जैसे कि आप सर्किट में देख पा रहे हैं कि यहाँ पे ये neutral wire क्या करेगा, तो ये जो neutral wire है इस तीनों ही phase wire की जो करंट है उसके लिए एक रिटर्न पाथ प्रोवाइड कर रहा है। तो एग्जाम्पल से हम इसको समझते हैं कि मान लीजिए कि हमने तीनों पे जो है एकदम सेम टाइप का लोड कनेक्ट कर रखा है और 5 एम्पेयर करंट का जो है रिक्वायरमेंट है। तो फिर हमने देखा कि तीनों ही phase wire से 5 एम्पेयर करंट जो है फ्लो होता है और ये जो neutral wire है इस तीनों ही 5 एम्पेयर करंट का जो सबमिशन है उसको हमारे डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर तक पहुंचा रहा है, यानी कि एक रिटर्न पाथ प्रोवाइड कर रहा है। और ऐसे हमारा सर्किट पूरा कंप्लीट होता है डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर से होते हुए। तो आपको समझ में आ गई कि किस तरीके से सर्किट कंप्लीट होता है और बीच में जितना भी अपने फेजेस में जो है लोड कनेक्ट कर रखा है वो भी जो है आपका काम करेगा, क्योंकि उसके अंदर से भी जो है करंट फ्लो हो रहा है। तो कायदे से अगर देखा जाए कि क्योंकि ये जो neutral wire है इस तीनों ही phase wire की करंट को जो है रिटर्न पाथ प्रोवाइड कर रहा है, यानी कि यहाँ से तो हमें यही समझ में आ रहा है चूंकि ये हमारी neutral wire तीनों ही फेज के करंट को रिटर्न पाथ प्रोवाइड कर रही है, तो इसके अंदर से 15 एम्पेयर करंट जो है फ्लो होने वाला है और डिस्ट्रीब्यूशन ट्रांसफार्मर तक पहुंचने वाला है। और जैसा कि मैंने आपको पहले भी बताया है कि किसी भी wire का जो क्रॉस सेक्शन है, यानी कि कितना मोटा wire लेना है कितना पतला wire लेना है, ये डिपेंड करता है कि उसके अंदर से कितना करंट फ्लो करवाने वाला है। अगर ज़्यादा करंट फ्लो करवाना है तो आपको ज़्यादा मोटा wire लेना है, अगर कम करंट फ्लो करवाना है तो आप पतला wire से जो है आपका काम बन जाएगा, क्योंकि वहाँ पे आपके लॉसेस कम होंगे। तो कम लॉसेस होंगे तो भैया आप पैसा बचा लो, पतला wire यूज़ कर लो।
तो ये चीज़ें आपको ऑलरेडी पता है। तो देखा जाए कि phase wire से जब पाँच एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, neutral wire से पंद्रह एम्पियर का करंट फ्लो होने वाला है, तो हमें तो ज़्यादा मोटा wire यूज़ में लेना चाहिए। पर आज के टॉपिक तो हमारी उल्टी है जस्ट कि हम neutral wire को पतला क्यों लेते हैं, इसके पीछे का क्या कहानी है, ज़रूर कुछ ना कुछ हमसे यहाँ पे मिस हो रहा है। ये बात तो सही है कि तीनों ही phase wire से हमारा फाइव एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा है, और ये भी बात सही है कि ये जो neutral wire है वो इस तीनों ही करंट को जो है रिटर्न पाथ प्रोवाइड करने वाला है। पर बात कुछ ऐसी है कि ये जो तीनों करंट है फाइव एम्पियर फ्लो हो रहा है हमारे तीनों wire में, तो आपको पता है कि three-phase system में ये जो तीनों ही करंट होते हैं ये एक दूसरे से 120 डिग्री फेज शिफ्ट में होते हैं, यानी कि एक साथ फ्लो नहीं हो रहे होते हैं। तो इसका क्या मतलब होता है? जो आईटीआई के बच्चे हैं वो तो सोच रहे होंगे कि भाई ये फेज शिफ्ट क्या होता है। तो आप इस तरीके से समझिए, जैसा कि मैंने आपको बताया था कि जो अल्टरनेटिंग करंट होता है, एसी होता है, वो अपनी डायरेक्शन को बदल रहा होता है। कभी इस वाले डायरेक्शन से फ्लो होगा तो कभी उसके अपोजिट डायरेक्शन से फ्लो होगा, यानी कभी पॉजिटिव से फ्लो होगा, कभी नेगेटिव से फ्लो होगा। तो यहाँ पे एग्जैक्टली हो ऐसा रहा होता है कि जब आर फेज से हमारा फाइव एम्पियर का करंट पॉजिटिव डायरेक्शन से फ्लो हो रहा होता है, तो उसी वक्त वाई और बी फेज से जो है ऑपोजिट डायरेक्शन में जो है 2.5 एम्पियर का करंट फ्लो हो रहा होता है। तो अब अगर इस तीनों करंट को ऐड करेंगे, यानी कि positive 5 ampere, negative 2.5 ampere, negative 2.5 ampere, यानी कि इसको ऐड करेंगे तो आपको ज़ीरो मिलेगा और ये ज़ीरो एम्पियर करंट जो है आपके neutral wire से फ्लो हो रहा होगा। कब? जब तीनों ही फेज में same amount of current flow हो रहा होगा। और ये तभी होता है जब तीनों फेज में आप एक ही प्रकार का लोड कनेक्ट करते हैं जो सेम अमाउंट ऑफ करंट को जो है ड्रॉ कर रहा होता है। तो बैलेंस लोड कंडीशन में neutral में जो है करंट फ्लो नहीं होता है, और यही वो कंडीशन होता है जिस कंडीशन में अगर आप neutral wire को हटा भी देते हैं तो आप बिना neutral wire के अपने थ्री फेज लोड को आप आराम से चला सकते हैं। और इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल होता है हमारा इंडक्शन मोटर। इंडक्शन मोटर जो एक बैलेंस लोड कंडीशन का एग्जाम्पल है, जहाँ पे जो है आप बिना neutral wire के इसको आराम से ऑपरेट करवा सकते हैं। और ये जो नंबर मैंने आपको बताया है कि फाइव एम्पेयर का करंट आ रहा है, 2.5 का जा रहा है, 2.5 का जा रहा है, फिर वेक्टर एडिशन किया, आपको जीरो मिल गया। तो ये जो है मैंने ऐसे ही नहीं बता दिया है आपको, इसका पूरा प्रॉपर जो है मैथमेटिकल प्रूफ होता है और आप भी कर सकते हैं, बहुत ही सिंपल होता है। और आपको इंजीनियरिंग में पहली पहली बार जब पढ़ाई जाती है बैलेंस लोड कंडीशन का, तो आपको उसी तरीके से बताई जाती है कि हाँ यहाँ पे हमको दिख रहा है कि हाँ कैलकुलेशन करने के बाद हमें ज़ीरो आया। पर आप में से ऐसे बहुत सारे लोग हैं जो आईटीआई से हैं और कुछ ऐसे ही बच्चे हैं जो क्लास इलेवन ट्वेल्व के हैं, तो इसलिए जो है मैंने उसको थोड़ा सिंपल रखने की कोशिश की है और आपको इस तरीके से समझाया है। आपको ऐसी एक्सप्लेनेशन किसी भी बुक या किसी भी वेबसाइट में देखने नहीं मिलेगा। और इसको जो है वेवफॉर्म की मदद से भी जो है समझा जा सकता है बहुत ही आराम से। जैसे कि आप देख पा रहे हैं आपके सामने जो है एक बैलेंस थ्री फेज का जो है वेवफॉर्म दिख रहा है। तो यहाँ पे आप देखो कि आर फेज में मान लीजिए कि वन एम्पियर का करंट जो है फ्लो हो रहा है, और वाई और बी फेज अब देखिए कि ऑपोजिट डायरेक्शन में यहाँ पे दिख रहा है, तो ये मान लीजिए कि पॉइंट फाइव, पॉइंट फाइव होगा। तो यहाँ भी जब आप इसका समेशन लेंगे, वेक्टर समेशन लेंगे, तो आपका जो है neutral में जीरो एम्पियर करंट फ्लो होगा। तो ये तो बात थी बैलेंस लोड कंडीशन का, पर प्रैक्टिकली अगर आप देखेंगे तो ज़रूरी नहीं है कि हर एक फेज़ में आप एक ही प्रकार का लोड कनेक्ट करके रखें, यानी कि हर एक फेज़ में जो है सेम अमाउंट ऑफ करंट आपका फ्लो हो। अगर मान लीजिए आप उसको तीनों अलग-अलग घर में भेज देते हैं तो ऐसा हो सकता है क्या हर वक्त एक ही प्रकार का लोड जो है तीनों घर में यूज़ में ले रहे होंगे? ज़रूरी नहीं है। तो उस केस में जो है एक फेज से मान लीजिए 10 एम्पेयर का फ्लो करंट फ्लो हो रहा है, एक फेज से जो है 7 एम्पेयर फ्लो हो रहा है और एक फेज से जो है 5 फ्लो हो रहा है, तो मतलब डिफरेंट करंट हो सकता है। तो इस केस में आपका neutral wire से जो है करंट फ्लो होगा, पर सवाल है कितना फ्लो होगा। तो यहाँ भी अगर आप वेवफॉर्म की मदद से एनालाइज करेंगे या मैथमेटिकली इसको सॉल्व करेंगे तो यहाँ आपको देखने मिलेगा सबसे कम करंट है, मान लीजिए 5 एम्पेयर का करंट सबसे कम फ्लो हो रहा है हमारे एक फेज से, उसका हाफ या उसका 1/4 टाइम जो है आपको इस neutral wire से करंट फ्लो होता हुआ दिखेगा। कहने का मतलब ये है तो अगर हमारा सिस्टम बैलेंस रहा तो neutral wire से करंट फ्लो होगा ही नहीं, और अगर अनबैलेंस सिस्टम रहा तो वहाँ भी जो है आपको बहुत कम करंट जो है neutral wire से देखने मिलेगा। अब चूंकि करंट का वैल्यू इतना कम है तो हमने जो है पतला wire लेकर के जो है अपना काम बना लिया है, क्योंकि वहाँ लॉसेस भी जो है आपका कम देखने मिलेगा, आई स्क्वायर आर लॉस। तो चीज़ें हैं, उम्मीद है आपको अच्छे से समझ में आई होगी, मैं आपको अच्छे से समझा पाया। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो लाइक करके बताएं, कोई सवाल रह गया हो तो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। मिलते हैं ऐसे किसी वीडियो में, till then take care, bye bye.